परिजय बच्चों, आज हम जैव प्रौद्रकी की एवं उसके उपियोग के बारे में जानेंगे वहाँ सर, ये रोचक लग रहा है हाँ, इसलिए मुझे कौन बताएगा कि जैव प्रौद्रकी की क्या है? आपने सही बताया रितू, क्या कोई मुझे बता सकता है कि जैव प्रौद्रकी की का उपियोग किन प्रक्रियाओं के लिए किया जाता है? सर, ऐसी अनेक प्रक्रियाओं हैं जिन के लिए जैव प्रौद्रकी की का उपियोग किया जाता है जैसे की रूगों की पहचान करने के लिए जीन इस्थानांतरण आ दी, बहुत अच्छे प्रतीक, आओ अब विस्तार से अध्यन करें, इस पार्ट में आप जय प्रोद्दोकी की एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे क्रिशी में जयव प्रवद्वकी की के उप्योगों की व्याख्या करना, जीन जिकिसा की व्याख्या करना, आडविक निदान का वरणन करना, पार जीवी जन्तुओं और उनके उप्योगों की व्याख्या करना और नैतिक मुद्दों की चार्चा करना क्रिशी में जैव प्रोद्धोकिकी का उप्योग विशिष्ट उप्योगों है तो किसी उत्पात को बनाने या रुपांतरित कर दें पौधों या जन्धों में सुधार कर दें के लिए जीवानूं, वाइरस, कवक, येस्ट, जन्तुक कोशिका, पादप कोशिका आधी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रोद्धोकिकी के रूप में जैव प्रोद्धोकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है क्रिशी में जैव प्रोद्धोकिकी एक कारगड तरीका है जिसके दौरा उन फसलों को तैयार किया जाता है जो हमारे बदलते वातावरण में बहतर प्रदेशन कर सकें। इन में से कुछ पीड़क प्रतिरोधी, शाक नाशी प्रतिरोधी, सूखा प्रतिरोधी, लवण सहनशील, उश्मा प्रतिरोधी, फसलों का विकास शामिल है। जब प्रयोग शाला में एक जीव के जीन को दूसरे जीव को सुथारने या परिवर्तित करने के लिए अभिप्राय पूर्वक इस्थानांत्रित किया जाता है, तो अनुवन्शिक्ता रुपांत्रित जीव यानि जी एमो का निर्मान होता है। आनुवन्शिक्ता रुपांत्रित जीवों का उप्योग आनुवन्शिक्ता रुपांत्रित पौधे कई तरह से उप्योगी हो सकते हैं। कीट पीड़क प्रतिरोधी पौधों के कारण कमपीड़क नाशी का उप्योग करने की आविशक्ता होती है। आर्थिक रूप से अधिक अनुकूल क्यूंकि पीड़क नाशी वायू, ब्रिद्दा और जल में नहीं जाते हैं। फसल की अधिक पैदावार। आनुवन शिक्ता रुपांतरित फसलों को उन विटामिनों से भरपूर बनाया जा सकता है, जिनकी कुछ प्रधान किस्मों में कमी हो सकती है। क्रिशी में जैप्रदोकी की का उप्योग BT का पास बैसिलस थोरिन जेन सीज द्वारा उत्पन, क्राई प्रोटीन, विभिन कीट पीड़कों के विरुथ प्रभावित जैव की नाशक होते हैं। क्राई जीव विशों को डिम्ब आंतर ल्यूमन में सक्रिये प्राग जीव विश के रूप में उत्पन किया जाता है। जीव विश आयनिक्छद्रों को बनाने वाली कला में स्वल्प लकन और अंतर वेशन को प्रेरित करने वाले ग्राहियों से जुड़ जाते हैं, जो कोशिकाओं और डिम्ब को मार देते हैं। पीड़क प्रतिरोधी पौध है। खादे फसलों का लगभग 25 प्रतिशत भाग नश्ट कर देते हैं। RNA अंतरक्षेप द्वारा विशिष्ट जीन को निश्क्रिये करना इस समस्या का वांचनिये प्राकृतिक समधान है। 203 RNA मध्यवर्थी अंतरक्षेप RNAI जीवों में जीन अभिव्यक्ति को निश्क्रिये करने की सरल और तीवर्विधी है। किसी जीन का निश्क्रिये होना RNA का छोटे छोटे RNA में निमनी करण का परिडाम है। जो समझात दूत RNA को लक्षित करने के लिए रिबॉंड यूक्लियेज को सक्रिये करते हैं। और शदियों में जैव प्रोद्धुकी की का उप्योग। अनुवन शिक्ता निर्मित इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है जो अगनाशे द्वारा उत्पन होता है और जो ग्लुकोस के स्तर को नियंत्रित करता है। इंसुलिन दो पॉली पेप्टाइड श्रिंखलाओं का बना होता है। श्रिंखला A और श्रिंखला B जो आपस में डाई सल्फाइड से द्वारा जुड़ी होती है। बीटा कोशिकाओं में इंसुलिन प्राग हार्मोन कन्वर्टेज तथा एक्सो प्रोटीएज कार्बोकसी पेप्टाइड एज ए कहलाने वाले प्रोटीन अभगटक एंजाइम की क्रिया द्वारा प्राग इंसुलिन पूर्व वर्ती अनू से संशलेशित होता है। प्राग इंसुलिन के ये रुपांतरण अनू के केंद्रिय भाग अर्थात C-Peptide को प्राग इंसुलिन के C और N अंतस्थ सिरों से हटा देते हैं। शेश, पॉली-Peptide B और A श्रेंखलाएं आपस में डाई-सल्फाइड बंधों द्वारा जुड़े होती हैं। परिपक वो इंसुलिन में C-Peptide उपस्तित नहीं होता है। जीन चिकिसा अनुवन्शिक दोशों को सही करने के क्रम में अनुपस्तित या दोशपून जीन की जगह कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन चिकिसा कहलाती है। एक कोशिका के जीनों में नया जीन प्राप्त करने के लिए इसे समवहक किलाने वाले एक अनू में किया जाना चाहिए। वर्तमान में उप्योग किये जा रहे सबसे सामानने समवाहक विशाणूं हैं जो प्रकृतिक रूप से आक्रमन कारी कोशिकाएं हैं और अपने अनुवन्शिक बदार्थ को कोशिका के जीनों में प्रवेश कराती हैं। एक समवाहक के रूप में विशाणूं का उप्योग करने के लिए विशाणूं के चीनों को हटा कर कोशिका के लिए निर्धारित नई जीन को प्रतिस्थापित किया जाता है। जब विशाणूं कोशिका पर हमला करेगा तो ये अपने अनुवन्शिक बदार्थ प्रवेश क एक सफल इस्थनांतरण के परिणाम सरूप लक्षित कोश्का में अब नया जीन होगा, जो दोशपून जीन द्वारा उत्पन समस्या को सही करेगा। विशानों जिनका समभगों के रूप में उप्योग किया जा सकता है, उनमें शामिल हैं रेट्रो वाइरस जैसे HIV, एडिनो वाइरस, एडिनो संबंध वाइरस और सरल परी सफ्र विशानों। आणविक निदान किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डिने, आरेने जैसे अणुओं के अध्यम द्वारा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आणविक निदान कहलाती है। आईयो मारकर का उप्योग, आउशद प्रतिक्रिया, आउशद उपापचय, प्रतिकूल प्रभाव और रोग प्रगती को प्रभावित करने वाली अनुवन्शिक विभिनताएं। आउशद या नैदानिक संयोजन का विकास और चिकिस्ये उप्योग, उभरती हुई फार्मेको जिनोमिक और आणविक नैदानिक प्रद्योगी की नैदानिक और व्यक्तिकत चिकिस्या में विनियामत मुद्दे। पार्जीवी जन्तु, ट्रांसजेनिक अनिमाल्स। जन्तु जिनकी अनुवन्शिक विशेष्टाओं को एक रुपांतरित जीन द्वारा या अनुवन्शिक प्रधोगी की तकनीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंतर वेशन द्वारा बतल दिया गया है। पार्जीवी जन्तु कहलाते हैं। पार्जीवी जन्तु के उत्पादन के सामानिकारण हैं। कुछ पार्जीवी जन्तु का विशेष्ट आर्थिक लक्षणों के लिए उत्पादन किया जाता है। उधारण के लिए पार जीवी पशुओं को विशिस्ट मानव प्रोटीन युक्त दूद उत्पन करने के लिए बनाया गया था, जो मानव वाद स्भीती के उपचार में सहयता करती है। उधारण के लिए हावर्ड वैग्यानिकों को आउनको माउस या हावर्ड माउस कलाने वाले अनुवन शिक्ता निर्मित चूहा बनाने में प्रमुक वैग्यानिक सभलता मिली, जिसमें विभिन मानव कैंसरों के विकास को बढ़ावा देने वाला जीन है। पारजीवी जन्तूओं का उप्योग। कम समय में और अधिक परिशुद्धता के साथ जन्तूओं में पिशेश्टाओं को विक्सित करना संभव हो गया है। इसके लावा उपज बढ़ाने के लिए किसानों को एक आसान तरीका भी प्रदान करता है। गुनवत्ता पारजीवी गाएं अधिक दूद उत्पर्न करती हैं या कम लेक्टोज या कॉलेस्ट्रोल वाला दूद उत्पर्न करती हैं। सुवर और पशु जिन में अधिक मास होता है भेड जो अधिक उन देती हैं। रोग प्रतिरोध वैक्यानिक रोग प्रतिरोधी जंत्रों को उत्पर्न करने के लिए प्रयासरत हैं। जैसा की इन्फ्लूएंजा प्रतिरोधी सुवर लेकिन जीन की बहुत ही सीमिस संख्या वर्तमान में पालतू जानवरों में रोगों के प्रतिरोध के लिए सिम्मेदार है। जीकिस्सा उप्योग जीनो ट्रांस्प्लांटेशन पारजीवी स्वर प्रतिरोपन अंगों की कमी को पूरा कर सकते हैं। पोशन संपूरक और औशधियां इंसुलिन, व्रिद्धी हार्मोन और रुधेर इसकंदन रोधी कारकों को पारजीवी गाय, भेड या बकरी के दूस से शिग्र ही प्राप्त किया जा सकता है या पहले से ही प्राप्त किया जा चुका है। मानव जीन चिकिसा में जीन की दोशपूर्ण प्रतिलिपियों वाले व्यक्ति के जीनों से जीन की सामाने प्रतिलिपी जोड़ना शामिल है। पांच हजार नामित अनुवन्शिक रोगों के उपचार की संभावना बहुत अधिक है और पारजीवी जन्तू एक महत पूर्ण भूमी का निभा सकते हैं। औद्योगिक उप्योग सन 2001 में कैनेडा में नेक्सिया जैव प्रोधुगिकी के दो वग्यानिकों ने दूद पिलाने वाली बक्रियों की कोशिकाओं में स्पाइडर जीन को आपस में जोड़ दिया। बक्रियों ने अपने दूद के साथ रेशम निर्मान आरंब कर दिया और बाल्टी में अपने शरीर से महीन रेशम के सूत्रों को स्रावित किया। दूसे पॉलिमर सूत्रों को निकाल कर और उनको धागों में बुनकर वग्यानिक एक हलका कठोर लचीला पदार्थ बना सकते हैं, जिसका उपयोग सेन्निवर्दी, चिकिस्सा में सूक्षम सीवन और टैनिस रेकेट के तार जैसे अनुप्रयोगों में उपयोग किया जा स जाता है। ऐसे जीवों के रुपांतरण और उपयोग से अनुमत एककस्व की समस्याएं भी उत्पन्न हुई हैं। इसलिए भारत सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवन्शिक रुपांतरण की वैधानिकता और जन सिवा के लिए आनुवन्शिकता रुपांतरित संत्रिकी संतुती सम्मिती यानि G.E.A.C. है। सन 2001 और 2002 में भारत में 93 मिलियन टन चावल का उत्पादन हुआ और 2011 और 2012 तक सरकार का लक्ष 129 मिलियन टन चावल उत्पादन का है। बायो पायरेसी बायो पायरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनिक या आनुवन्शिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपणाली है। विशेश कर एकस्व प्राप्त करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मुआवजे का भुक्तान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रती बंधित करती है। भारत में उखने वाला पास्मती चावल अपने विशिष्ट स्वाद और सुगंद के लिए मशूर है। लेकिन एक अमरीकी कमपनी ने अमेरीकन एकस्व वा ट्रेट मार्क कार्याले द्वारा एकस्व अधिकार प्राप्त कर लिया था। इस कमपनी ने भारतिये किस्मों को अर्थ बंधिक किस्मों से संकरन करा कर बास्मती की नई किस्मों विक्सित की। क्या आप जानते हैं अमेरिकी शूत करताओं ने एक प्रणाली विक्सित की है जिसमें नीले प्रकाश को सक्रिये करके किसी भी वांचित जीन को प्राप्त किया जा सकता है तथा टर्न ओन या टर्न ओफ कर सकते हैं जो जैव प्रोद्दोगी की और चिकिस्सा में अनुसंधा के लिए हो सकते हैं ये पहली बार है जब डीने के विशिष्ट खंडों को टर्न ओर या टर्न ओफ किया गया है उन्होंने अमेरिकन केमिकल सोसाइटी के जनरल में प्रकाशित अपने शोध पत्रों में प्रकाश की तीवरता का उप्योग करके जीन अभिव्यक्ति के इस्त सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं विशिष्ट उप्योगों है तू किसी उत्पात को बनाने या रूपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए जीवाणूं वाइरस, कवक, यीस्ट, जन्तु कोशिका, पाधप कोशिका आदी जैसे सजीव जीव का उप्योग करने वाली प्रद्योकिकी के रूप में जयव प्रद्योकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है। किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डीने, आरेने जैसे अणों के अधियन दोरा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आन्विक निदान कहलाती है। जन्तू जिनकी आनुवन्शिक विशेष्ताओं को एक रूपांतरित जीन दोरा या आनुवन्शिक प्रद्योकिकी की तकनीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंदर विशन दोरा बतल दिया गया है। पार जीवी जन्तू कहलाते हैं। विशेषकर एक अस्व प्राप्त करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मौवजे का भुगतान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रतिबंधित करती है। प्राप्त करते हैं।